हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको पेडू में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है? आपके पीरियड्स काफ़ी ज़्यादा आते हैं, आपको बार बार पीरियड आते हैं और आपको पीरियड्स के दौरान बहुत ज़्यादा क्रैम्प्स बने रहते हैं, तो हो सकता है ये कंडीशन एडिनोमायोसिस हो। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको एडिनोमायोसिस के बारे में बताने जा रही हूँ कि आखिर एडिनोमायोसिस होता क्या है, ये क्यों हो जाता है, इसके क्या सिम्टम्स हैं, इसका कैसे डायग्नोसिस बनेगा और इसका क्या इलाज किया जा सकता है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि एडिनोमायोसिस क्या होता है। एडिनोमायोसिस बच्चेदानी के अंदर होने वाली एक प्रकार की बीमारी है जो एंडोमेट्रियोसिस का ही एक टाइप है, जिसके अंतर्गत जो अंदर की एक लेयर होती है एंडोमेट्रियम, वही एंडोमेट्रियम की जो सेल्स होती हैं, कोशिकाएं होती हैं, वो बच्चेदानी की जो दीवार है, मसल्स है, उनके बीच में जाके ग्रो हो जाती है, वहाँ जाकर इम्प्लांट हो जाती है, यानी कि नॉर्मल टिश्यू एबनॉर्मल स्पेस पर जाकर इम्प्लांट हो गया है और वहाँ जाकर वैसा ही काम कर रहा है जैसा कि बच्चेदानी के अंदरूनी तरफ कर रहा था, यानी कि यहाँ पे भी ये ग्रो कर रहा है, शेड हो रहा है और ब्लीडिंग हो रही है। तो नॉर्मल जो कैविटी के अंदर ब्लीडिंग होती है वो तो बच्चेदानी के रास्ते से बाहर आ जाती है, बट ये जो कोशिकाएं जो मसल्स के बीच में है वो ब्लीडिंग वहीं रुक जाती है, वहीं अरेस्ट हो जाती है और धीरे-धीरे साइज़ में बढ़ने लगती है और वहीं पे बढ़ने के कारण बच्चेदानी का साइज़ बढ़ने लग जाता है और उसके अंदर क्रैम्प्स आने लगते हैं, यानी कि पेन होने लग जाता है। तो ये मेन कारण है, ये मेन पैथोलॉजी है कि जिसके कारण एडिनोमायोसिस बनता है। लेकिन अब ऐसा होता क्यों है कि ये जो नॉर्मल एंडोमेट्रियम की सेल्स थी वो मसल्स के बीच में जाकर जमा हो गई है या वहाँ पहुँच गई? तो इसके पीछे दो या तीन कारण बताए जाते हैं कि सबसे पहला एक कारण बताया जाता है कि अगर बार-बार डीएनसी होती है तो अंदर का लेयर डैमेज होता है और अंदर का लेयर और मसल्स के बीच की जगह कम हो जाती है, जिससे कि ये सेल्स वहाँ पहुँच जाती है। दूसरा होता है कि यदि आपकी डिलीवरी होती है, यानी कि सिजेरियन सेक्शन होता है, तो मसल्स को कट किया जाता है और बच्चा वहाँ से डिलीवर आउट किया जाता है, तो ये अंदर का जो एंडोमेट्रियम की सेल्स है वो भी मसल्स के बीच में पहुँच सकती है। तीसरा एक कारण होता है कि जेनेटिक हो सकता है कि किसी किसी लेडीज़ के अंदर नॉर्मल जो मसल सेल्स हैं वो ही एंडोमेट्रियम में तब्दील हो जाए, जिन्हें कि स्टेम सेल्स हर जगह मौजूद होती है और स्टेम सेल्स के कारण वो नई चीज़ वहाँ बन जाती है। इसके अलावा डी नोवो थ्योरी भी होती है कि इसका कारण हम नहीं बता पाते और कई बार ऐसा लगता है कि डीएनसीज, डिलीवरीज, सिजेरियंस और किसी कारणवश जेनेटिक कारण से वहाँ पर जाकर ये सेल्स जमा हो गई हैं। इसके अलावा जो यूट्रस की सर्जरीज होती हैं, जैसे कि कोई गांठ निकालने की सर्जरी हो गई या कोई बच्चेदानी रिपेयर करने की सर्जरी हो गई, उसके कारण भी ऐसी तकलीफ आ सकती है। तो ये तो हो गए कि एडिनोमायोसिस होता क्या है और उनके क्या कारण है। लेकिन अब आपको कैसे पता लगेगा कि आपको एडिनोमायोसिस है? जनरली जो एडिनोमायोसिस की बीमारी है 40 से 50 ईयर की एज में पाई जाती है, उससे पहले काफ़ी कम होती है और जैसे जैसे मेनोपॉज आने लगता है तो धीरे-धीरे ये कम हो जाती है।
अब इसका फोर्टीज़ में इसलिए होने लगती है कि जैसे जैसे एस्ट्रोजन की मात्रा बॉडी के अंदर बढ़ती है, एक्सपोजर बढ़ता है, तो इस बीमारी के होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। इसके जैसे ही ये बीमारी बनने लगती है तो बच्चेदानी का साइज़ थोड़ा बढ़ने लग जाता है, मसल्स की हाइपरट्रॉफी हो जाती है और उसमें ब्लीडिंग ज़्यादा होने लगती है। और जैसे ही ब्लीडिंग होती है तो क्रैम्प्स आने लगते हैं। तो यानी कि आपको अगर पेड़ों में भारीपन रहता है, ब्लीडिंग ज़्यादा होती है, भारी पीरियड्स आते हैं, पीरियड्स के दौरान काफ़ी ज़्यादा पेन होता है और इसके अलावा आपको बार बार यानी जल्दी जल्दी पीरियड्स आ जाते हैं, तो एडिनोमायोसिस हो सकता है। तो ऐसी स्थिति में जब भी आपको लगता है कि प्रॉब्लम है तो आप डॉक्टर के पास संपर्क करें। डॉक्टर जनरली आपका एक सोनोग्राफी करते हैं। सोनोग्राफी जनरली हम टीवीएस यानी ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी ही करते हैं। जैसे ही सोनोग्राफी करेंगे तो हम बच्चेदानी का जैसे ही यूट्रस को देखते हैं तो हमें पता चलता है कि अंदर का लेयर का जो थिकनेस है वो बढ़ गया है, यानी कि जो मसल्स का थिकनेस है वो बढ़ गया। एंडोमेट्रियम और मायोमेट्रियम यानी कि जो अंदर का लेयर है और उसके बीच का जो लाइन था, क्लियरिंग लाइन, वो ख़त्म हो जाता है। इसके अलावा मायोमेट्रियम यानी कि मसल्स के बीच में थोड़े-थोड़े ब्लड के लेक्यूनास दिखने लग जाते हैं। लक्षण है जिनसे कि सोनोग्राफी में पता चलता है कि एडिनोमायोसिस कैसा दिखता है। अब यदि आपको ये डायग्नोसिस हो गया है कि एडिनोमायोसिस है तो उसका इलाज क्या है? जनरली इसका कोई फिजियोलॉजिकली ऐसा कोई इलाज नहीं होता है कि जो खाने पीने से इनसे सही हो सके। इसमें जनरली ईस्ट्रोजन की बढ़ने के कारण ये बीमारी होती है, इसलिए इसमें प्रोजेस्ट्रॉन दिया जाता है ताकि जैसे जैसे बॉडी में प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ता है तो अंदर का एंडोमेट्रियम जो होता है वो सूखने लगता है, यानी कि उसकी ग्रोथ नहीं होती है। ईस्ट्रोजन की वजह से एंडोमेट्रियम की ग्रोथ होती है और प्रोजेस्ट्रॉन उसको कम करता है। और फिर जैसे जैसे ये सूखने लगते हैं तो इससे ब्लीडिंग कम होने लगती है और धीरे धीरे इसके सिम्टम्स कम होने लगते हैं। इसी के लिए या तो इसके इंजेक्शन्स लग जाते हैं प्रोजेस्ट्रॉन की, या इसकी गोलियां आती है। इसके अलावा एक इंजेक्शन और आता है ल्यूप्राइड के नाम से, जो कि महीने में एक बार लगता है, जिससे ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन दोनों की मात्रा बॉडी में कम हो जाती है और ये बच्चेदानी का साइज़ जो ग्रो कर रहा है वो धीरे धीरे कम होने लग जाता है। इसके साथ ही प्रोजेस्ट्रॉन की लोडेड एक आईयूसीडी आती है, जो कि कैप्सूल होता है दवाई का, जो बच्चेदानी के अंदर यूट्रस के अंदर फिट कर दिया जाता है, जो बहुत सारे नामों से आता है, लेकिन इसको एल एन जी यानी कि लिवोनॉर्जेस्ट्रल डिवाइस बोलते हैं, इंट्रा यूट्राइन डिवाइस होती है जो कि यूट्रस के अंदर फिट कर देते हैं और बहुत ही थोड़ी मात्रा में हार्मोन्स को रिलीज़ करती है, जिससे कि ये लेयर का ग्रोथ नहीं होता और मायोमेट्रियम के अंदर भी जो एंडोमेट्रियम के सेल्स हैं वो भी ग्रो नहीं करती हैं, जिससे कि ये बीमारी आगे बढ़ती नहीं है और धीरे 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 कम हो जाती है। जनरली ये बीमारी मीनोपॉज के बाद अपने आप कम हो जाती है, क्योंकि एस्ट्रोजन का लेवल बॉडी में डाउन आ जाता है और एंडोमेट्रियम ग्रोथ नहीं कर पाती है। इसके अलावा फिर भी अगर आपको लगता है कि नहीं, समस्या मेरी दवाइयों से कंट्रोल नहीं हो रही है, तो फिर डेफिनेटली इसके लिए सर्जरी करानी पड़ती है। तो यदि आपकी फैमिली पूरी हो गई है तो बच्चेदानी निकालने की सलाह दी जाती है, और यदि अगर फैमिली कंप्लीट नहीं हुई है तो फिर जो एक्स्ट्रा टिश्यू जहाँ जहाँ दिख रहा है, जहाँ जहाँ पे एडिनोमायोमा दिख रहा है, उसको हम बच्चेदानी की जैसे गांठ निकालते हैं वैसे निकाल सकते हैं, लेकिन फिर भी रिजल्ट उतने अच्छे नहीं होते हैं जितने अच्छे होने चाहिए, क्योंकि इसमें जो पूरी बच्चेदानी का जो मसल मास है उसी के अंदर बीमारी है, तो पूरे का पूरा तो नहीं निकाल सकते, और पूरा निकालेंगे तो डेफिनेटली बच्चेदानी निकालने जैसी सर्जरी हो जाएगी। तो इस, जब भी अगर हम कंजर्वेटिव सर्जरी प्लान करते हैं तो इलाज कंप्लीट नहीं होता है, वो टेम्पररी इलाज होता है। और कंप्लीट इलाज का मतलब होता है कि बच्चेदानी को बाहर निकालना, जो कि दूरबीन से संभव है। जब भी बच्चेदानी का दूरबीन से ऑपरेशन होता है तो उसमें अंडेदानी निकालने की ज़रूरत नहीं होती है, अंडेदानी बचाई जा सकती है। और जब भी दूरबीन से ऑपरेशन होगा तो डेफिनेटली आपको दूरबीन के ऑपरेशन के फ़ायदे पता हैं। एक ही दिन में अस्पताल से छुट्टी हो जाती है, चीरा नहीं लगता है, दर्द नहीं होता है और कोई परहेज़ नहीं बताया जाता है। तो आप आराम से ऑपरेशन भी चूज़ कर सकती हैं, या फिर आप इंट्रायूट्राइन डिवाइस यूज़ कर सकती हैं, इंजेक्शन्स यूज़ कर सकती हैं, गोलियां यूज़ कर सकती हैं। तो बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप अपनी सुविधा के अनुसार अपने डॉक्टर से डिस्कस करके ट्रीटमेंट ऑप्शन ले सकती हैं। और इसके साथ ही साथ यदि आप अच्छा खाना पीना रखती हैं, हल्दी हरी सब्जियां खाती हैं, बहुत सारा पानी पीती हैं, आंवला है, जूस है, सूप है, ये लेती हैं, तो एंटीऑक्सीडेंट्स की मात्रा अगर बॉडी में बढ़ती है तो डेफिनेटली बीमारी को कम किया जा सकता है। इसके अलावा योगा और मेडिटेशन भी काफ़ी हद तक हेल्प करते हैं और डेली रूटीन में एक्सरसाइजेज ज़रूर करनी होती है ताकि बॉडी में ब्लड फ्लो बना रहे और डिप्रेशन और पेन जैसी बीमारियों को काफ़ी हद तक कंट्रोल किया जा सके। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।